क्या tiger 3 में Salman Khan के साथ नजर आएंगे EmraanHashmi? Salman Khan की tiger 3 में अपने नेगेटिव रोल को लेकर पहली बार बोले EmraanHashmi. आखिर क्या कहा इमरान ने, चलिए जानते हैं पूरी खबर डिटेल में। Salman Khan के साथ पहली बार नजर आने वाले हैं EmraanHashmi और इस फिल्म को लेकर फैंस काफी लंबे से इंतजार कर रहे हैं। वहीं EmraanHashmi को देखने के लिए भी इस फिल्म में फैंस हैं जो अपनी बेताबी को रोक नहीं पा रहे हैं। वहीं इस फिल्म से रिलेटेड और इमरान से रिलेटेड ये भी खबर आई थी कि इस फिल्म में उनकी एंट्री को लेकर 10 करोड़ रुपए खर्च किए जा रहे हैं, लेकिन इस पर EmraanHashmi ने चुप्पी तोड़ दी है। मीडिया पोर्टल से बातचीत के दौरान इमरान ने कहा, मैंने इन सब बातों को लेकर कभी भी कुछ भी नहीं कहा है। मैंने कभी नहीं कहा है कि ये सब मैं कर रहा हूँ। इसके अलावा उनसे पूछा गया कि Salman Khan के सामने एक विलन के तौर पर उनको लोग क्यों देखना चाहते हैं। इस पर उनका जवाब था, क्योंकि मैं एक अच्छा एक्टर हूँ। वेल, इन सभी बातों से साफ है कि इमरान फिल्म में नहीं नजर आ रहे हैं, लेकिन वहीं दूसरी तरफ ये भी हो सकता है कि EmraanHashmi हैं जो अपने फैंस को सस्पेंस में रखना चाहते हैं और एक बड़ा सरप्राइज देना चाहते हैं। और अगर ऐसा होता है तो EmraanHashmi के लाइफ की अब तक की मेगा बजट फिल्म होने वाली है। खैर, आप Salman Khan के अपोजिट EmraanHashmi को देखने के लिए इस फिल्म में कितने हैं एक्साइटेड, आप हमारे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। बॉलीवुड की लेटेस्ट अपडेट्स और चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।